आज हम बनाएंगे तिल मावा रोल, सर्दी के मौसम में गर्माहट देने वाला खास मिठाई। स्वाद ऐसा कि आपने इसे बना लिया तो कब ख़त्म हो जाएगी पता भी नहीं चलेगा और बनाना है आसान। हेलो एवरीवन, KoylanchalRasoi में आप सबका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तिल मावा रोल बनाने के लिए सबसे पहले हम तिल भूजेंगे। तो गैस ऑन करके पैन चढ़ा दिए हैं। पैन गर्म हो गई है तो इसमें हम डाल देंगे तिल। तिल वजन में 200 ग्राम है। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखेंगे और इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे हम। तिल को ज़्यादा भूजेंगे नहीं और तिल का कलर भी चेंज नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा।
जैसे ही तिल हल्का फूलने लगेगी तो तिल को हम चेक कर लेंगे। तिल जलनी नहीं चाहिए।
और तिल को हम लगातार चलाते रहेंगे। तो तिल भूनते हुए तीन मिनट हो गई है। तिल तिल रोस्ट हो चुकी है और फूल गई है, खुशबू आने लगा है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और तिल को हम निकाल लेंगे। तिल अच्छी तरह से भून चुकी है, तो ज़्यादा नहीं भूनना है। अब तिल को हम प्लेट में निकाल ले रहे हैं और इसको चलाते हुए हम ठंडा कर ले रहे हैं। तिल को ठंडा करके ही पीसेंगे, अगर गरम-गरम पीसिएगा इनमें से ऑयल निकल आएगा और बिल्कुल पेस्ट के जैसा बन जाएगा। तिल ठंडी हो गई है तो इनमें से थोड़ा सा तिल साबुत निकाल लीजिए, बाकी तिल को हम दरदरे पीस लेंगे। ग्राइंडिंग जार में डाल करके तिल को हम पल्स मोड पर दरदरा तिल पीस के तैयार कर लेंगे। लगातार नहीं पीसनी है, नहीं तो तेल रिलीज हो जाएगी तिल में से। तो तिल का बढ़िया सा पाउडर बन गया है। तिल को हम साइड में रखते हैं, चलते हैं गैस के पास। गैस ऑन करके हम पैन चढ़ा दिए हैं। अब बारी है मावा भूनने की। तो 200 ग्राम मावा है, मावा को हम करमल कर लिए हैं। मावा को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे इसे हम भून लेंगे। मावा को भूनते हुए दो मिनट हो गई है, मावा पतली हो गई है। मावा को ज़्यादा नहीं भूनना है, मावा का कलर चेंज नहीं कीजिए। अब इसमें हम डाल देंगे शुगर पाउडर। तो वजन में 200 ग्राम है, अगर कप से नापेंगे तो सवा कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर आप शुगर पाउडर के जगह इतना गुड़ भी यूज कर सकते हैं। गैस का फ्लेम यहाँ पे धीमी है। इसे अच्छे तरीके से मिलाइए। चीनी डालने के बाद में एकदम पतली हो गई है और चारों ओर देख सकते हैं आप, इसमें बबल्स आ रही है। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। यहीं पे गैस का फ्लेम हम पहले ऑफ कर देंगे। पिसी हुई चीनी है, इससे पकाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगती है। इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई तिल। अब इसमें हम डाल देंगे दो इलायची छील करके हम ले लिए हैं, उसके बीज बीज को कूट के हम नहीं लिए हैं। साबुत इलायची का दाना जब मुंह में आ जाती है तो एक भी टुकड़ा आ जाता है तो इतना टेस्टी लगती है खाने में।
इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से हम मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। इस मिक्स को दो पार्ट में मैंने डिवाइड कर लिया है। इतने मिश्रण में दो रोल बन जाएंगे। बोर्ड पर हमने फॉइल पेपर लेकर के बिछा लिए हैं। इस पर थोड़ा सा घी लगा देंगे ताकि इसमें चिपकेगी नहीं। फॉइल पेपर के ऊपर साबुत तिल ऊपर से हम डाल देंगे। अब बाकी तिल बाद में हम यूज करेंगे। और मिश्रण को हम डाल देंगे। एक भाग मिश्रण को हम रख दिए हैं प्लेट में और एक भाग इसमें हम डाल रहे हैं। और हाथ में भी थोड़ा सा हम घी लगा करके मिश्रण को अच्छी तरह से हम फैला देंगे। ज़्यादा पतला हम नहीं करेंगे। इसे हम फैला लिए, अब इस पर ऊपर से डाल देंगे ड्राई फ्रूट। तो थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता हम ऊपर से डाल दे रहे हैं। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट इसमें ले सकते हैं। थोड़ा ऊपर से हम कटा हुआ बादाम डाल दे रहे हैं। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ काजू। तो चलिए इसे हम अब रोल करते हैं। फॉइल को उठाएंगे और इसे इस तरीके से मोड़ेंगे। फिर फॉइल को हम पीछे ले जाके फिर से इसे मोड़ेंगे। ऐसे ही पूरा रोल बना लेंगे और थोड़ा सा तिल लेकर के ऊपर से हम स्प्रिंकल कर देंगे। तरफ फॉइल पेपर को उठाते हुए आगे पीछे करते हुए हम रोल करेंगे। साइड से भी थोड़ा सा तिल को हम स्प्रिंकल कर देंगे ऊपर से। दोनों पीछे के साइड से हाथ से ऐसे प्रेस कर देंगे, अच्छी तरह से चिकना हो जाएगी। सभी साइड से तिल भी लगा लिया है मैंने और अच्छी तरह से इसे हम अब रोल कर देंगे। तो ये देखिए एक रोल हमारी बन के तैयार हो गई है। अब इसे हम प्लेट में रख दे रहे हैं। सेम तरीका से हम दूसरी रोल तैयार कर लेंगे। तो फॉइल पेपर लेकर के ग्रीस कर लिए थे, ऊपर से हम डाल दे रहे हैं तिल। तिल डाल करके हम मिश्रण को डाल दिए हैं। अब इसे सेम तरीका से हम सेम तरीका से रोल करके हम तैयार कर लेंगे। इसको भी हम रोल करके दोनों को तैयार कर लिए हैं। अब इसे प्लेट में रख के फ्रिज में आधा घंटा सेट होने के लिए रख देंगे। आधा घंटा में रोल सेट हो गई है। अब इसे हम काट लेंगे। इसे आधा आधा इंच के टुकड़ा में हम काट लेंगे। मकर संक्रांति से पंद्रह दिन पहले चिल्ला जाड़े शुरू हो जाते हैं, एक यानी एक जनवरी से। यही समय है इन्हें बनाने का। भी नहीं बनाएंगे तो कब बनाएंगे। ये हमारी तिल मावा रोल बनके तैयार है। रेसिपी अच्छी लगे तो इस मकर संक्रांति तिल मावा रोल बना के खाएं। बनाना है एकदम आसान। आपको और आपको बच्चों को बहुत पसंद आएगी ये तिल मावा रोल। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Bye bye.